क्यूं? क्या हो गया भाई? अपना भाशन भूल गया क्या? नहीं भाईया मैं कुछ भूला नहीं हो लेकिन मैं भाशन नहीं दे सकता है भाशन तो बहुत होते रहते हैं देश के नेता और लीडर तो बोलते ही रहते हैं कान पगगाई सुनते सुनते कभी कभी तो सोचता हूँ कि इनके मूँ से शब्दों की जगह अगर गेहूं और चावल निकलता तो कितना अनाज होता कभी कोई भूका नहीं रहता अरे अरे रामभाव कैसर हो तुम्हाँ या आएगा का अच्छा अच्छा और सब कुसल मंगल तो है ना ताम सब इन लोगां से कहत रहे कि इस भाशन में ससुर का रखा है भाशन में कोई रखा उखा नहीं है हाँ नहीं भाशन नहीं दे सकता हूँ इसले की ना तुम्हाँ लीडर हूँ ना नेता हूँ तो फिर तुम कौन हो हाँ मैं मैं वही हूँ जो तुम हो या तुम हो या फिर तुम हो एक आम इंसान हम आम इंसान मामूली इंसान कहला दे हूँ मगर हम मामूली इंसान नहीं है भाई कि हम मामोली नहीं है कि ये हर सवेरे अपने रोजगार के लिए साड़कों पर पैदल और अंगिनित साइकलों पर निकलने वाला ये बसों में खड़े रहकर सफर करने वाला ये राशन और केरोसीन की लाइनों में रेंगने वाला ये फुटपातों बाजारों दफ्तरों में कोड़ियों की मोल अपनी मेहनत बेशने वाला इंसान मामूली नहीं है वाई ये छोटा नहीं है इसलिए कि इसी के पसीने से तो दुनिया का हर कारगाना चलता है इसी के पसीने से दुनिया का हर खेचनी चाहता है इसी के हाथ नीट पेट रखकर मकान बनाते हैं यही हाथ मिलो में नया कपड़ा बुनते हैं और गाटों में पुराना कपड़ा हो जाते हैं इस दुनिया की हर रोटी, हर कपड़े, हर मकान के पीछे हम है हम हम, हम आम इंसान यही इनसान इस जमीन का बारिस है, इस धर्ती का पहला बेटा है मगर, मगर यह दुनिया बड़ी निराली है वही इनसान जो दुनिया को सब कुछ देता है उसी के पास कभी रोटी नहीं, कभी कपड़ा नहीं, कभी मकान नहीं यहां जो मसीवत आती है, सबसे पहले इसी पे आती है महिंगाई बड़े तो सबसे पहले इसका चूला ठंडा होता है बीमारी पहले तो सबसे पहले इसका बच्चा मरता है वो बार हो, सुखा हो, और तो और दंगे फसाद में भी आम आदमी ही मरता है बाकी तो किसी का कुछ होता नहीं है और हम भी बढ़े अजीब ठीट कुछ समझते ही नहीं हमारे हाला थे थे हमारी मुसीबत थे एक हैं अगर कोई समझते ही भाई साथ दर ये सुनिये मैं एक बार कहीं रेल गाड़ी में जा रहा था तो डिब्बे में देखा कि एक आदमी अपना समान अपने सर पर उठाए बैठाए तो मैंने उससे पुछा क्यों भाई है ये क्या कर रहे है बोला समान मेरा है मैं नहीं समालूंगा तो और कौन समाल सुना आपने गाड़ी चल रही है वो भी उसी में चल रहा है बाकी मुसाफे भी उसी में चल रहे हैं मगर वो अपना बोजह अपने सर पर लादे बैठा है कि मैं नहीं देखूंगा तो और कौन देखेंगा हम सब भी बस ऐसे ही हैं जिन्दगी की गाड़ी चल रही है हम सब एक ही डिब्बे में लेकिन अपना अपना बोजह अपने सर पर उठाए बैठे तो भाईया मैं तो बस यही समझता हूँ और यही आप सब लोगों से कहना चाहता हूँ कि अच्छा तो यही होगा कि हम और आप अपने अपने खुदगर्जी का बोज सर से उठाके नीचे रखते हैं और यह देखें कि जिन्दगी की जिस गाड़ी पर हम चल रहे हैं वो सही पट्री पर चल रही है या ने इसलिए कि अगर वो सही पट्री पर नहीं चल रही है तो आप अपनी मंजल तक पहुँच पाएंगे और नम है और अगर गाड़ी की पट्री सही है तब हम सब अपनी मन्जल तक पहुँचेंगे एक साथ हम आप छोटे और मामुली इंसान हमारे सुब्दु के एक हमारा नसीब एक और जिस दिन हम एक होगे उस दिन दुनिया की कोई भी ताकत ना हमें लूट सकती है ना दबा सकती है ना मिटा सकती है बस यह इतना कहना तो मुझे तो मैवार की और जिस दूख। भॉrealर्म ज्रकाव कर दो कि अग्राइब तो आफ यह छोगा तो आफ़ा साथ का मैसे देख क्या आजाए तो ग्रफार ना किया जाए यह मैसे तुमने खुद लिया लिस सर्थ झाल झाल